ओम नमो तारा तिर्पुरा तोटला तीनो बसे कपाल अमरित टीका मैं करूँ शक्त्री जाय पयाद भक्तो दिवाली आने वाली है और इस दिन किया गया कोई भी कर्मकार्ण कभी खाली नहीं जाता तो दिवाली पे आपको कहीं से भी शुद्ध गोरोचन प्राप्त कर देना है अगर गोरोचन ना मिले तो आप मुझसे भी ले सकते हैं लेकिन इसमें शर्थ ही रहेगी कि आपका गोरोचन असली होना चाहिए अब दिवाली की रात में जो आपका गोरोचन है जितना भी आपको मिला है उस पर 108 बार इस मंत्र को पढ़ दीजिए जिससे कि आपका गोरोचन शुद्ध और एक्टिवेट हो जाएगा इसके बाद उसका तिलग करके आप जिसके भी पास जाएंगे वो देखते ही देखते आपके वश में हो जाएगा ऐसा करने से आप अपने शत्रू को भी परास्त कर सकते हैं अगर इसका तिलक करके आप अपने शत्रू के भी सामने जाएंगे तो वो भी आपके सामने नत्मस तक हो जाएगा लेकिन सबसे बड़ी बात यहां पर आती है गोरोचन का शुद्ध होना अगर आप बजार से लेते हैं तो उसमें 90% चांसे होते हैं कि आपका गोरोचन नकली होगा इसलिए आपको शुद्ध गोरोचन कहीं से प्राप्ट करना होगा शुद्धताई गैरंटी आपको इस प्रियोग के बाद ही मिल जाएगा अगर आपका प्रियोग काम कर जाता है अगर आप सफल रहते हैं तो आपका गोरोचन शुद्ध है अगर नहीं करता तो या तो आपका मंत्र गलत है या फिर कुछ और इसमें खामिया है या फिर आपका गोरोचन ही खराब होगा तो इसको एक बार करके देखिए अगर आपको गोरोचन मिले तो और किसी पर तरह की जानकारी के लिए मुझे कॉल कीज़ेगा ट्रिपल नाइन टुएट फोर सोला पिक्चिस पर धन्यवादे झाल